हर्याना के रादोर में कोरोना वैक्सिनेशन का कार्य तेजी से जारी है आज इसी कड़ी में पूर्वराजय मंत्री कर्णदेव कामबोच सरकारी अस्पताल में बनाये गए वैक्सिनेशन सेंटर पर पहुंचे और वैक्सिन का टीका लगवाया इस मौके पर पत्रकारों से बाचीत में उन्होंने कहा कि ये हमारे लिए बहुत सो भाग ये की बात है कि हमारे देश में सबसे पहले इस बिमारी से बचाओ के लिए वैक्सिन तयार की गई उन्होंने लोगों से भी अपील करते हुए कहा कि वे वैक्सीन लेने के लिए आगे आए और सरकार द्वारा कोरोना से बचाओ के लिए बताए नियमो का पालन करे वही सरकारी इस्पिताल के स्मू डॉक्टर विज़ा परमार ने बताया कि राद ओर में अब तक 2200 लोगों को वैक्सीनेट किया जा चुका है उन्होंने कहा कि लोगों में अब वैक्सीन लगवाने के प्रति काफी उत्साह देखने को मिल रहा है यह हमारा बहुत बड़ा सोबाग्य है कि हमारे देश ने सबसे पहले दुनिया में सबसे पहले वैक्सीन बना करके तियार की है और आज हम पूरे वर्ड को जाने ये वैक्सिन बेज भी रहे हैं और यहां अपने देश के अंदर जाने वैक्सिन नेशन का काम पूरे जोरो शोरो पर है अभी सरकार निया जिस प्रकार से शुविधा दिया है कि S Shamiti सेisl goal भी लोग हैं उनको जाने वेक्षिन पहले रात्मिक्ता का डार पर दी जा रही है या जो λोग बेमार हैं जिनको कोई किसी प्रकार की देख कै था है उनको ये वेक्षी नेशन दी जा रही है तो आज मैंने भी क्योंकि मेरी भी आयू जएनो साट वर्ष सोपर हो गई है मैंने भी आज ये अपना वैटसीन आज ली है कि ताकि मैं अपने साथ साथ जएनो दूसरों के भी श्रक्षा पर सकते हैं दूसरों में यह बिमारी ना फैले तो हर व्यक्ति अगर अपनी जुम्मेवारी से काम करेगा, मास्क लगा करके रखेगा, दोगा बार बार, तो इस बमारी से जीत सकते हैं, तो हम सब को जाना ध्यान रखना चाहिए और कोशिश करने चाहिए कि वैक्सिनेशन का काम भी ठीक, प्रोपर तरीके से सबी लोगों क करना चाहिए कि जल्दी से जल्दी जैना इस वैक्सिन को ले ताकि इस बमारी को जैना खतम किया जा सकते हैं, तो तो टोटल बाइसो है हमारा जिसमें से पंदरा सो साट रोग ऐसे हैं, जिनको पहली डोज मिल चुकी है, और बाकी की लोग बचे हैं, उनको दूसरी डोज भी जा चुकी है, वैक्सिनेशन का जो देख रहे हैं, आप पिछे भी जो है, आज खुद मंतरी जी भी आये हैं, लगवाने के लिए, और साथ में ये जो लोग जितने भी आ रहे हैं, ये सुख खुद, बनलब एक कुद साह से आ रहे हैं, युन्होंने वैक्सिन लगानी ह ब्रेकिंग न्यूज, रास बसेरा आप के लिए लेकर आए हैं, खास मौका, वो भी हर्याना सरकार की अफॉर्डेबल हाउसिंग योजना के साथ, जिसके तहत आपको मिलेगी 6 लाक रुपे तक की सुविधाओं के रूप में सबसीडी, जैसे की फ्री पार्किंग, EDC, IDC क्लब चार्जिस फ्री और मेंटिनेंस फ्री और कोई हिडन चार्जिस भी नहीं, तो आज ही बिना देर किये, अपने सपनों का घर बुप करें